जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है Sagar Gupta, desire to learn में आपका स्वागत है। तो आज अपन कवर करने वाले हैं 27 DECEMBER के CURRENT AFFAIRS। यहाँ पे अपन जानेंगे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, और अगर आप कोई भी एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो जहाँ पे CURRENT AFFAIRS पूछा जाता है तो डेफिनेटली ये सीरीज आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं और डॉट्स को कनेक्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सी कंट्री ने बैन किया है कि भाई फीमेल स्टूडेंट्स नहीं वियर करेंगी अबाया? कौन सी कंट्री है वो? Iran, Iraq, Saudi Arabia, Afghanistan. तो ये किया है सऊदी अरेबिया ने। सऊदी अरेबिया जिसका कैपिटल है रियाद, ठीक है, रियाद। सऊदी अरेबिया भी क्यों न्यूज़ में था? सऊदी अरेबिया बना था biggest importer of weapons by SIPRI, ठीक है, बाय सिपरी कौन बना था बिगेस्ट इंपोर्टर? Saudi Arabia. और सेकंड पे कौन था? सेकंड पे था अपना प्यारा भारत, ठीक है, आप ये चीज़ ध्यान रख सकते हो। और तालिबान ने भी रिसेंटली अभी बैन किया था फीमेल स्टूडेंट्स को यूनिवर्सिटीज़ में, आप ये चीज़ भी ध्यान रखना। और सऊदी अरेबिया अभी होस्ट करेगा 2029 Asian winter games. Asian winter games की अभी बिड जीत चुका है सऊदी अरेबिया, तो आप ये चीज़ भी ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो सेकंड क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये बायोलॉजी से भी रिलेटेड आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है कि कौन सी डिसीज़ है जो कि कंप्लीटली इरेडिकेट हो जाएगी इंडिया से, कंप्लीटली ख़त्म हो जाएगी ये भारत से, तो वो है काला अज़र। काला अज़र जिसे हम ब्लैक फीवर के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, इसे हम डम डम भी बोलते हैं, ठीक है, डम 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 भी बोलते हैं हम इसे। और ये किससे होती है? ये होती है इन्फेक्शन विथ लीशमानिया पैरासाइट, ठीक है, आपको ये चीज़ ध्यान रखना है। तो ये ख़त्म हो जाएगी कब तक? इसका टारगेट था, चलो अपन को बहुत सारी डिसीज डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि रिसेंटली बहुत सारे एग्जाम में पूछी जाती हैं ये चीज़। तो देखो कौन कौन सी डिसीज इरेडिकेट हो चुकी है, ख़त्म हो चुकी है इंडिया से, तो वो है पोलियो, ठीक है। पोलियो कब हुई थी? 2014 में, ठीक है, ये ख़त्म हुई थी। और स्मॉल पॉक्स, स्मॉल पॉक्स हुई थी ख़त्म 1977 में, ठीक है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि पोलियो भारत से कब ख़त्म हुई थी, तो वो हुई थी 2014 में, और स्मॉल पॉक्स हुई थी 1977 में। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। अगर अब मैं बात करूँ कौन-कौन सी डिसीज़ का भी टारगेट ले रखा है भारत सरकार ने, तो वो है टीबी। टीबी ट्यूबरक्लोसिस का टारगेट है भाई दो सौ, दो, दो हज़ार पच्चीस तक हमें ख़त्म करना है इसे। और कौन सी है? मलेरिया, ठीक है, मलेरिया, मलेरिया कब तक ख़त्म करना है हमें? 2030 तक। और आपने सुना होगा एक लिम्फेटिक फाइलेरिसिस, ये एग्जाम में पूछी गई थी, लिम्फेटिक फाइलेरिसिस, ये भी हमें 2030 तक ख़त्म करना है। और काला अज़र का टारगेट कब तक का था? काला अज़र का टारगेट है तक का। तो ये मैंने बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें बताई आपको। पोलियो और स्मॉल पॉक्स का बहुत बार पूछा भी जाता है, तो आप ये क्वेश्चन ध्यान रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो थर्ड क्वेश्चन है, कौन से आईआईटी ने डेवलप करा है artificial heart to deal with acute cardiac problems. तो आर्टिफिशियल हार्ट से अगर आपको क्वेश्चन आ जाए तो कौन से आईआईटी ने किया है, तो वो किया है आईआईटी कानपुर ने, ठीक है। अगर अभी मैं आपसे बात करूँ कि आपको आईआईटी मद्रास, ठीक है, अभी आईआईटी मद्रास क्यों न्यूज़ में आया था, तो आपने सुना होगा सिंधुजा वन, ठीक है, सिंधुजा वन, ठीक है, ये क्या करेगा, ये ocean wave energy converter, ocean wave energy converter, है ना। तो आप ये चीज़ को ध्यान रखोगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा। और आईआईटी कानपुर भी आप ध्यान रखोगे, इसने क्या डेवलप किया है, आर्टिफिशियल हार्ट, ठीक है। और ये क्या करेगा, ये हेल्प करेगा भाई पीपल को जो कार्डिक प्रॉब्लम्स होती हैं उनको। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट एक भारत की, अ, मतलब एक अचीवमेंट है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो फोर्थ क्वेश्चन देख लेते हैं। रिसेंटली फीफा ने ऑफिशियली अनाउंस करी है 2022 वर्ल्ड रैंकिंग्स, ठीक है, 2022 ऑफिशियल वर्ल्ड रैंकिंग्स अनाउंस कर दिए फीफा ने। तो आपको जानना है भाई टॉप किसने किया है, तो टॉप किया है, देखो बहुत इंटरेक्टिव ये मैंने इमेज बनाई थी, तो टॉप किया है भाई ब्राज़ील ने, ठीक है, ध्यान रखना ब्राज़ील ने टॉप किया है ना कि अर्जेंटीना ने। आप ध्यान ध्यान में, नहीं तो भाई, अ, बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाए कि अभी तो वर्ल्ड कप अर्जेंटीना ने जीता है तो टॉप भी अर्जेंटीना ने किया होगा, नहीं, अर्जेंटीना रही सेकंड नंबर पे, ठीक है, और फ्रांस रही थर्ड नंबर पे। तो आपको ये चीज़ें ध्यान रखना है। अगर मैं बात करूँ अर्जेंटीना, अर्जेंटीना का कैपिटल क्या है, ब्यूनस आयरिस, ठीक है, इसके जो टॉप प्लेयर है उनका नाम क्या है, मैसी, ठीक है, ये तो सबको पता ही होगा। ब्राज़ील, ब्राज़ील का कैपिटल क्या है, ब्राज़ीला, ब्राज़ीला। इसके जो टॉप प्लेयर है वो कौन है, नेमार, ठीक है, J R Neymar. Morocco, Morocco का कैपिटल क्या है, रैबिट, ठीक है। मोरक्को आपको ये पता होना चाहिए कि ये फर्स्ट अफ्रीकन कंट्री बनी थी, ये फर्स्ट अफ्रीकन और अरब कंट्री बनी थी जो सेमीफाइनल में पहुँची थी, ठीक है, जो सेमीफाइनल में पहुँची थी। तो आपको ये चीज़ भी ध्यान रखना है। फ्रांस, फ्रांस का कैपिटल है पेरिस, ठीक है, यहाँ के जो प्लेयर है एम बाप्पे, एम बाप्पे, ठीक है। अब आप मुझे बताओगे पोर्चुगल, पोर्चुगल के जो बेस्ट प्लेयर हैं उनका नाम बताओगे आप, ठीक है, पोर्चुगल के बेस्ट प्लेयर कौन है, आप उनका मुझे नाम कमेंट सेक्शन में बताओगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो फिफ्थ क्वेश्चन है, कौन Indian sports person become the only Indian to feature in the top 25 of Forbes annual list, ठीक है। तो अभी देखो, ए, अपना 2022 एंड तक एंड पे है, तो ये काफ़ी इंडेक्स ये आएँगे, ये रैंकिंग्स आएँगी कि भाई किसने टॉप किया है, किसकी फोर्ब्स की लिस्ट, बीबीसी की लिस्ट, तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखना ही पड़ेगी। तो किसने किया है ये, पीवी सिंधु जी ने, ठीक है। पीवी सिंधु जिनने रिसेंटली कॉमनवेल्थ में कौन सा गोल्ड मेडल जीता था, ठीक है, गोल्ड मेडल जीता था कॉमनवेल्थ में, तो आप ये चीज़ ध्यान रख सकते हो।
अगर अपन बात करें list of 15 highest paid female athlete, तो उसमें सबसे टॉप पे कौन आता है? उसमें टॉप पे आता है नोआमी ओसाका। कहाँ की है ये? है जापान की। क्या खेलती है भाई? टेनिस खेलती है। सेकंड पे आती है सेरेना विलियम्स, जो कि टेनिस से रिलेटेड है और वो यूएसए से है, ठीक है। तो यह चीज़ आपको ध्यान रखना है। और पीवी सिंधु जी कौन से नंबर पे हैं? वो हैं पी ट्वेल्थ नंबर पे, ठीक है। तो कौन सा स्पोर्ट्स है आपको तो पता ही होगा, बैडमिंटन से है, तो ये चीज़ आप ध्यान रख सकते हो। अगर मैं आपसे बात करूं अभी पीटी उषा जी काफ़ी न्यूज़ में थी, तो क्या क्या है उनकी न्यूज़, ठीक है। वो अभी चेयरमैन हूँ बनी, नॉमिनेट हुई है वाइस चेयरमैन पैनल के लिए, वाइस चेयरमैन पैनल के लिए नॉमिनेट किया गया है उन्हें। और क्या न्यूज़ थी, ये फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट बनी है इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन की, ओलंपिक एसोसिएशन की फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट, तो आप ये चीज़ भी ध्यान रख सकते हो। और अंतिम फंगाल, अंतिम फंगाल क्यों न्यूज़ में थी? देखो ये अभी है ना नॉमिनेटेड हुई थी United World race, United World Wrestling Rising Star के लिए, ठीक है, United World Wrestling Rising Star, जिसमें पांच और हुई थी और इसमें कौन एक और हुई थी अंतिम फंगाल जी, और इनके साथ चार और हुई थी, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और रिसेंटली अभी ये first ever U twenty world champion भी रही थी, ठीक है, first ever U twenty world champion भी रही थी अंतिम फंगाल। तो आप ये चीज़ ध्यान रख सकते हो। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कौन से स्पोर्ट्स से ही है, तो ये है रेसलिंग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो सिक्स्थ क्वेश्चन है, the International Space Registry has named one star after whose name, ठीक है। ये रिसेंटली अभी न्यूज़ आई कि स्टार को फॉर्मल पीएम अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पे ये रख दिया गया है। तो अपन ये थोड़ी सी न्यूज़ को डिस्कस कर लेते हैं। तो जो स्टार है उसका कोऑर्डिनेट क्या है, 1405, ये उसका कोऑर्डिनेट है, ठीक है। ये जो स्टार है उसको क्या नाम दे दिया है, अटल बिहारी वाजपेयी जी, और उसका रजिस्ट्रेशन नंबर भी है, ये देखिए, ठीक है। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग न्यूज़ थी। और ये किसके नाम पे रख दिया है, ये रख दिया है अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पे। रिसेंटली आपको पता होगा कि गुड गवर्नेंस डे मनाया गया था 25 DECEMBER को, ठीक है। किनका बर्थ एनिवर्सरी थी, उस दिन बर्थ एनिवर्सरी थी प्राइम मिनिस्टर अटल बिहारी वाजपेयी जी की, तो इसलिए ये चीज़ भी करी है, तो आप ये चीज़ ध्यान रख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो सेवन्थ क्वेश्चन है, कौन से इंस्टीट्यूट को अवार्ड मिला है D S C I for the best security practices in government sector. अगर आपसे पूछ ले कि best security practices in government sector कौन को ये अवार्ड मिला है, तो ये अवार्ड मिला है यू आई डी ए आई को। यू आई डी ए आई जिसका फुल फॉर्म है Unique Identification Authority of India, ये आधार में डेटाबेस के लिए काम करता है। इसकी फाउंडेड हुआ था 2009 में, ठीक है, 2009 में। और अब भी रिसेंटली दो अवार्ड और जीते हैं यू आई डी ए आई ने। अगर मैं आपसे पूछूं तो अभी ग्रीवी, ग्रीवियंस, ग्रीवियंस इंडेक्स में टॉप किया था यू आई डी ए आई ने। और कौन सा अवार्ड जीता था अभी है ना, इनको एक नेशनल लेवल बिल्डिंग अवार्ड भी मिला था, नेशनल लेवल बिल्डिंग अवार्ड, बिल्डिंग के लिए भी अवार्ड मिला था, ठीक है। तो अभी सारे अवार्ड UIDAI को मिल रहे हैं, बढ़िया लग रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो एट्थ क्वेश्चन है, कौन सी कंट्री सप्लाई करेगी S four hundred air defence missile system to India? Actually ये रिसेंटली न्यूज़ में आया कि 2023 में रशिया सप्लाई करेगी भाई थर्ड स्क्वाडन, ठीक है, एस फोर हंड्रेड का। ये जो डील हुई थी तीन स्क्वाडन की हुई थी। अभी जो फर्स्ट टू स्क्वाडन कहाँ पे डिप्लॉय कर रखे हैं, एक तो भाई लद्दाख में है, ठीक है, और एक कहाँ पे West Bengal chicken neck corridor, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। एक कहाँ पे भाई एस फोर हंड्रेड लद्दाख में, और एक है अपना चिकन कॉरिडोर वेस्ट बंगाल में, ठीक है। तो एस फोर हंड्रेड यहाँ पे डिप्लॉय कर रखे हैं। तो ये कौन सी कंट्री ने भाई भाई सप्लाई करता है? तो ये सप्लाई करता है रशिया, ठीक है। अब ये थर्ड स्क्वाडन 2023 में सप्लाई करेगा। तो एस फोर हंड्रेड आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसके बारे में अपन आगे भी डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नाइन्थ क्वेश्चन है, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने रिसेंटली रिसीव किया है type certification and RTPO approvals for DGCA, ठीक है। Air Pix, Garuda air air space, Armirillo, Skylark, तो गरुड़ा एयर स्पेस ने करा है, इनको सर्टिफिकेशन मिल गया है, अप्रूवल मिल चुका है कि भाई आप जो किसान ड्रोन्स हैं, ठीक है, जो सौ किसान ड्रोन्स बनाने, ठीक है, तो वो कौन बनाएगा? वो गरुड़ा एरोस्पेस बनाएगा। ये आप चीज़ ध्यान रखना है। और इसमें और कुछ तो नहीं है, आ, और क्या बता सकता हूँ मैं अभी ड्रोन से। अच्छा हाँ, ड्रोन से रिलेटेड दो न्यूज़ थी, ड्रोन से रिलेटेड न्यूज़ थी। मेघालय गवर्नमेंट ने, मेघालय गवर्नमेंट ने क्या किया था, अनवील करा था एशिया का first drone delivery hub. First drone delivery hub किसने किया था? वो किया था मेघालय ने, अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लें तो। और एक और न्यूज़ आई थी कि अनुराग ठाकुर जी ने इंडिया का first skilling and training virtual e learning platform कहाँ पे लॉन्च किया था? वो लॉन्च किया था चेन्नई में, ठीक है। E learning platform for the drones, ठीक है, आपको ये चीज़ भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो टेंथ क्वेश्चन देख लेते हैं, the tenth edition of North East festival begin in which city? कौन सी सिटी में नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल स्टार्ट हुआ है और ये कौन सा एडिशन है? ये भाई टेंथ एडिशन है, ठीक है, ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है। अब मैं आपसे पूछूं यार नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल है तो ये आपको लगेगा कि यार ये तो नॉर्थ ईस्ट की कोई सी सिटी में होगा, कोई से कैपिटल में होगा, नहीं, बट ये होगा न्यू दिल्ली में, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। कंफ्यूजिंग के लिए आपको ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो ये चीज़ आप ध्यान रखोगे। इसका एम क्या है, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल का एम क्या है? ये प्रमोट करता है नॉर्थ ईस्ट रीजन को, वहाँ के कल्चर को, अपने देश का एक कटिंग पार्ट है, तो वहाँ को कौन रिप्रेजेंट करेगा? ये नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रख सकते हो। और, और क्या बात कर सकते हैं अपन? अच्छा, तो last time, last two time से कहाँ पे हो रहा था पता है? ये हो रहा था गुवाहाटी में, ठीक है, गुवाहाटी में हो रहा था ये फेस्टिवल, बट अब इस बार कहाँ पे होगा वो? न्यू दिल्ली में, ठीक है, टेंथ एडिशन। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो इलेवेंथ क्वेश्चन देख लेते हैं, श्री मुकलिंगम टेम्पल, ये रिसेंटली न्यूज़ में आया है, तो ये कौन से स्टेट में है? ठीक है, क्या हुआ है एक्चुअली, ये हुआ है कि जो आर्कोलॉजिकल सर्वे है वहाँ पे उनने बोला है कि हमें UNESCO list of world heritage site में आप इंक्लूड करो। रिसेंटली अभी ये इंक्लूड नहीं है, तो इनको बोला गया है कि आप UNESCO list of heritage site में इंक्लूड कीजिए। तो ये कहाँ पे है? ये, ये टेम्पल है आंध्र प्रदेश में, ठीक है, आंध्र प्रदेश में एक, अ, टेम्पल है, तो ये चीज़ आप ध्यान रख सकते हो। अभी मैं आपसे बात करूँ, मैंने आपको दो तीन दिन पहले बताया था कि रिसेंटली यूनेस्को ने टेंटेटिव लिस्ट में, टेंटेटिव लिस्ट में तीन चीज़ों को शामिल किया है, ठीक है। एक वो है सन टेम्पल, ठीक है, सन टेम्पल मुदेरा, तो ये कहाँ पे? गुजरात, ये चीज़ ध्यान रखना आप। व-, वडनगर, ठीक है, वडनगर कहाँ पे? गुजरात। और rock cut sculpture, rock cut sculpture कहाँ पे? ये है भाई त्रिपुरा, ठीक है, तो ये भी आप ध्यान रखोगे, है ना। इसके बाद और कुछ ध्यान नहीं रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, और ये टेम्पल ध्यान रखिएगा, ये आंध्र प्रदेश में है, ठीक है, Shri Mukhalingam temple. Next question देखते हैं। तो ट्वेल्थ क्वेश्चन देख लेते हैं, काफी इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके एग्जाम के लिए। Geto Sora wins junior international championship in Malaysia related to which sports? कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है? रिसेंटली इनने गोल्ड मेडल जीत लिया है, तो कौन से स्पोर्ट्स हैं? ये है बैडमिंटन से, ठीक है। इनने किन को हराया? इनने हराया मलेशिया में जाके, मलेशिया वालों को ही हरा के आए ये, ठीक है, ये चीज़ भी ध्यान रख सकते हो आप। This is the Sora second international badminton title, ठीक है, तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है। अगर मैं आपसे बात करूं कि मलेशिया से आपको क्या ध्यान आता है, मलेशिया से आपको ध्यान आता है हरिमो शक्ति, हरिमो, हरिमो शक्ति एक्सरसाइज पता होगी आपको किसके बीच में होती है? इंडिया और मलेशिया के बीच में, है ना। और ये कहाँ पे हुई थी? ये हुई थी मलेशिया में, इस बार होस्ट किया था मलेशिया ने, और ये अब भी एंड हुई है ये एक्सरसाइज 12 दिसंबर को, इसलिए मैंने आपको ये बताई, रिलेट करा मैंने current affairs को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो थर्टीन क्वेश्चन है, और ये क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट होते हैं, कमिटी से क्वेश्चन आपको मिल जाते हैं एग्जाम में और वो आपके लिए बहुत हार्ड हो जाते हैं। तो रिसेंटली सीजीआई ने कॉन्स्टिट्यूट करी एक कमेटी जिसका नाम है फिजिकल एंड फंक्शनल एक्सेस, ठीक है। इसको हेड कौन करेगा? रविंद्र भट्ट, कैलाश खोखड़ी, विशेष दादवानी, मनसुख जैन। तो इसको हेड करने वाले हैं, अ, एपेक्स कोर्ट के जज जस्टिस एस रविंद्र भट्ट, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, कौन एडिट करेगा? जस्टिस एस रविंद्र भट्ट, ठीक है। ये इंश्योर करेगी, सारी रिपोर्ट्स को एक्सेस करेगी, ऑडिट करेगी, रिजल्ट करेगी और डिसेबिलिटी एंड रिकमेंडेशन को ये करेगी। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और इसमें मैं क्या बता सकता हूँ, अच्छा एक कमेटी मुझे अभी याद आ रही है, कीर्ति पारिक कमेटी, कीर्ति पारिख कमेटी, ये आपने बहुत नाम सुना होगा और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में डेफिनेटली आने वाला है। तो ये कौन सी, किससे रिलेटेड है? ये रिलेटेड है गैस प्राइसिंग से, गैस प्राइसिंग से। ये आगे भी ये न्यूज़ में आएगी, बहुत बार आएगी ये न्यूज़ में कमेटी, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो फोर्टीन क्वेश्चन है, श्री स्वामी नारायण गुरुकुल संस्थान इन विच सिटी इन, और ये कब हुई थी स्थापित? ये हुई थी नाइनटीन सेवन, 1948 में। तो रिसेंटली सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी मनाई है, पीएमजी ने एड्रेस किया है, तो ये चीज़ आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो ये कहाँ पे किया है? ये है राजकोट में, ठीक है, राजकोट गुजरात में, ठीक है, राजकोट गुजरात में। रिसेंटली अगर आपको पता होगा कि राजकोट में, गुजरात में इलेक्शन हुए थे और अभी यहाँ पे सीएम कौन है? भूपेंद्र, भूपेंद्र पटेल जी, ठीक है, भूपेंद्र पटेल जी। और गुजरात ने होस्ट किया था thirty six, thirty six national games, आपको पता होगा थर्टी सिक्स नेशनल गेम्स। और थर्टी सेवन्थ कौन करेगा? थर्टी सेवन्थ करेगा गोवा, ठीक है, गोवा और गुजरात, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो फिफ्टीन क्वेश्चन देख लेते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा ही, ठीक है। इस आपसे डायरेक्ट पूछ सकते हैं, स्पोर्ट्स साइंस सेंटर रिसेंटली कौन से स्टेट में इनॉग्रेट हुआ है? तो वो इनॉग्रेट हुआ है कर्नाटका में, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। किसने इनॉग्रेट किया? ये इनॉग्रेट किया है ministry of youth affairs and sports Anurag Thakur ji ने, ठीक है। अनुराग ठाकुर जी जिनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी कौन सी है? हमीरपुर, हमीरपुर हिमाचल प्रदेश, ठीक है। कर्नाटका भी क्यों न्यूज़ में आया था? कर्नाटका न्यूज़ में आया था यूथ कॉन्फ्रेंस के लिए। यूथ कॉन्फ्रेंस कहाँ पे होगी? ये होगी कर्नाटका में, ठीक है। कब होगी? ये जनवरी में होगी, इसलिए ये बेसिकली आपके लिए इंपॉर्टेंट हो गया है, ठीक है। इसमें और आप बेलगांव डिस्प्यूट्स वगैरह में बहुत चीज़ें आपको बता चुका हूँ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो सिक्सटीन क्वेश्चन देख लेते हैं, काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि कौन सी मिनिस्ट्री ने ऑर्गेनाइज किया है डांस टू डीकार्बनाइज इवेंट, ठीक है। एक्चुअली मैं आपको पहले ये इवेंट के बारे में बता देता हूँ। देखो ये डांस फ्लोर है, ठीक है, ये समझो आपकी बॉल पार्टी हो रही है, ठीक है, ये आप नाच रहे हो, ठीक है, कूद रहे हो, नाच रहे हो सिलेक्शन के बाद, और ये आपके पार्टनर भी आपके साथ नाच रहे हैं। तो ये आप फ्लोर पे क्या कर रहे हो? फ्लोर पे कर रहे हो आप प्रेशर क्रिएट, फ्लोर पे कर रहे हो प्रेशर क्रिएट। तो उससे क्या होता है, प्रेशर एनर्जी यहाँ पे क्रिएट होगी, उससे वो कन्वर्ट होगी मैकेनिकल एनर्जी में, ठीक है, मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट होगी। यहाँ पे फिर लगा रहेगा dynamo, dynamo plus generator, generator. Dynamo और जनरेटर का काम क्या होता है? डायनेमो और जनरेटर का काम होता है मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट करना, ठीक है। तो आपके पास आ गई इलेक्ट्रिक एनर्जी। अब इलेक्ट्रिक एनर्जी का क्या होगा, जो petroleum and natural gas ministry है, ठीक है, वो क्या करेगी भाई, आपने जो भी एनर्जी प्रोड्यूस करी है, ठीक है, इलेक्ट्रिक एनर्जी जो भी प्रोड्यूस करी है वो यूटिलाइज होगी इलेक्ट्रिक ऑटोमोबाइल के लिए, ठीक है, इलेक्ट्रिक ऑटोमोबाइल्स के लिए ये आपकी एनर्जी यूज़ हो जाएगी, तो उससे गाड़ी भी चल जाएगी, ठीक है। तो आपका ये नाचना भी हो गया और गाड़ी भी चल गई, तो ये बहुत मुझे इंटरेस्टिंग लगा, है ना। तो ये कौन सी मिनिस्ट्री ने किया है आपसे एग्जाम में पूछ सकते हैं, ठीक है। एग्जाम में पूछेंगे तो आप कौन सी मिनिस्ट्री लगाओगे, ministry of petroleum and natural gas, ठीक है। अगर आप कंफ्यूज मत होना कि इलेक्ट्रिकल है तो इलेक्ट्रॉनिक्स से किया होगा, रिन्यूएबल से किया होगा, एनर्जी है, नहीं, ये है ministry of petroleum and natural gas के थ्रू, ठीक है। कौन सी मिनिस्ट्री है, ministry of petroleum and natural gas, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो आपको क्विज ऑफ द डे आपके लिए है, who has been elected as the prime minister of Nepal. Recently prime minister of Nepal चुने गए हैं, तो आपको बताना है किसे चुना गया है। तो पुष्पा कमल दयाल, रवि लमचिंदे, शेर बहादुर देउबा, राजेंद्र प्रसाद लिंगजेंडम, तो आपको ये नाम बताना है। और जाकर कार्तिक जी ने बहुत अच्छा कमेंट किया कि भाई आप ये सीरीज़ बंद मत करिएगा, तो डेफिनेटली ये सीरीज़ बंद नहीं होगी। और अगर आप पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हो, आपको सारा पीडीएफ, हैंड रिटन नोट्स सब कुछ यहाँ पे अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो क्विज ऑफ द डे आपके लिए सेकंड क्वेश्चन जो है, वीर बाल दिवस जो कि सेलिब्रेट किया जाएगा या सेलिब्रेट हो गया है, वो कब सेलिब्रेट किया जाएगा? DECEMBER 23, 26, 22, 25, ठीक है। ये फर्स्ट टाइम होगा, इनॉग्रल रहेगा ये वीर बाल दिवस, तो आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है। सिद्धांत त्रिवेदी का एक क्वेश्चन है कि सर नोट्स बनाना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए। देखिए जो आपको कन्वीनियंट लगे, ठीक है, दूसरों की स्ट्रेटेजी पे मत जाना कि हमने नोट्स नहीं बनाए, हमने नोट्स बनाए। जो आपको कन्वीनियंट फील होता है, अगर आपका 20 आउट ऑफ 20 टारगेट है तो डेली भी CURRENT AFFAIRS पढ़ना पड़ेगा, डेली नोट्स भी बनाना पड़ेगा, नहीं तो 5-6 क्वेश्चन में अगर खुश हो तो मंथली वाइज देख सकते हो, मुझे भी कोई दिक्कत नहीं है डेली पढ़ाने में, ठीक है। तो आप आपके हिसाब से, कन्वीनियंस के हिसाब से देख सकते हो। और मैंने मंथली 1 से लेके 15 DECEMBER तक आपके लिए पीडीएफ शेयर करी है टेलीग्राम पे, तो आप वहाँ से रिवीजन भी कर सकते हो अगर आप नोट्स नहीं बना रहे हो तो, ठीक है। तो आशा करता हूँ आपको ये सीरीज़ और ये लेक्चर काफ़ी पसंद आया होगा। मैंने कोशिश करी है कि डॉट्स को डॉट से कनेक्ट करूँ और बहुत अच्छा एक CURRENT AFFAIRS मैं बना पाऊँ। तो अगर आपने इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो please follow us on Instagram, और टेलीग्राम पे for the PDF you can follow us on the Telegram channel. This video is presented by me, my name is Sagar Gupta. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, जब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।